दोस्तों नई वीडियो में आपका स्वागत है अभी जेपूर में हूँ और ये जेपूर का अंबेड कर सरकिल आज हम इस वीडियो में जेपूर सहर को देखने वाले यहां तक हम जेपूर सहर की तरफ जाएंगे और पूरा वीडियो देखें आपको मज़ा आने वाला है और यह अम्बेड कर सर्किल पर बाबा साव मीमराव अम्बेड कर थी कि मूर्थी लगी विस्टेचुट बना हुआ और यह इदर कि शीटी की तरह प्रस्ता जाता हुआ और यह बिड़ला मंदिर को और इदर हम बोलेंगे तदर यह सामने स्टेडियम और आगे विदान सबा है आईए चलते हैं और यह अम्बेड कर सर्किल के पास ही कर बावन इंकम टेक्स ओपिस और उसके आगे राजस्तान हाई कौर्ट कर बावन के बिलकुल पास वाला ही और इदर यह देखेंगे तीए Central Park का पुरा कपुरा यह यहा से सुरू होता है यह कौने से और आगे तक यह Central Park है और इस वीडियो में हम आगे City तक जाने वाले हैं बढ़े रहें पूरे वीडियो में वैसे तो जैपूर से है काफी सुन्दर बसाय हुआ है लेकिन ये इलाका जहां पर अभी हम है ये और ज्यादा खूपसूरत है या ये समझेगी ये जैपूर का सबसे खूपसूरत इलाकों में से एक है क्योंकि सामने विदान सबा ये सेंट्रल पार्क और ये यहां पर हाई कोड और ये उसके बाद हाई कोड के बाद यहां पर वानी की पत आगे जो रस्ता जा रहा है आए आगे चलते हैं ये पूरा का पूरा इलाका वी आई पी के लिए है वी आई पी मोमेंट यहां पर हमेश के सामने कि यह असोग कलब आप देखें कि 1929 में यहां कि राजा ने यह असोग कलब बनाया था आजादी से बहुत पहले ही काफी पुराना यह असोग कलब जो इसी मेन रोड के उपर और यह रोड आप देखेंगे तो काफी चोड़ा रोड है यह तीन ट्रेक इदर तीन ट्रेक उदर छे ट्रेक का यह पुरा रोड है आईए आगे चलते हैं और यह यहां साशन सची वाले यानि देश को चलाने के लिए मंतरी होते हैं और उनके सची होते हैं जो देश को चलाते हैं यह गौवर्मेंट के बड़े ओफिसर उनके लिए और इसके सामने एक असोग कलब का एक और गेट साशन सची वाले की बिलकुल सामने और यह साशन सची वाले का बाउन्डरी के पहार से पुरा व्यू का भी बड़ा अंदर सची वाले है बड़ी बिल्डिंग है आईए और आगे चलते हैं और यहां से सेंट्रेल पार्क शुरू होता है यह गेट नमबर एक है सेंट्रेल पार्क का और इसके तकरीबन इसका अंदर का सरकील जो है वो 5-6 किलो मेटर का वोकिंग का जो सरकील है उस पे यदि आप एक चक्कर पुरा लगाते हैं सेंट्रिल पार्क का अंदर वोकिंग में तो 5-6 किलोमेटर का पुरा राउंड होता है काफी बड़े एरिये में ये सेंट्रिल पार्क है और इसी के साथ ये यहां सहदेव मार्ग है जो अंदर रस्ता जा रहा है सची वाले के साथ साथ और ये में रोड यहां का ही जिस पे अभी हम चल रहे हैं और ये यहां सेंट्रिल पार्क का गेट नमर्ट दो आ जाता है सेंट्रिल पार्क सुबह 5 बज़े से लेकर के और रात में 9 बज़े तक खुला रहता है और ये यहां इंकम टेक्स डिबार्टमेंट है आएकर विवाग का ओपिस है यहाँ पर ये में ओपिस राजस्तान का काफी बड़ी बिल्डिंग है ये भी और इसी के पास में ये साइल में इधर एजे ओपिस है एजी का ओपिस और इसी रोड पे ये सामने बीडला ओडिटोरियम बीएम बीडला साइंस अंड टेक्लोजी सेंटर अल्यक्तायल इस बड़ा है और इसमें भी टाइम टाइम पर फंक्सन होते रहते हैं ये भी इधर नेशनल पारक सेंट्रल पारक के बिलकुल पास में ही है आए और आगे चलते हैं और ये स्टेट्सू सर्किल जेपूर का फेमस स्टेट्सू सर्किल के अभी हम कहुँच गए है इसी पे ये एक साइर में बात करें दिदर ये आईकर विबाग का ओपिस है इंकम टेक्स ओपिस और सामने ये रोयल विला है और इस साइर में ये बिड़ला ओडिटोरियम है जो अभी हमने देखा इस तरह से ये एक बड़ा सर्किल यहां स्टेट्सू सर्किल आईए और आगे चलते हैं और यहां इस जगे पे कबूत्रों को दाना डाला जाता है तो बहुत सारे कबूत्र आपके सामने देखिए इसी स्टेट्सू सर्किल के उपर ये दाना चुग रहे हैं और अपना इंजोई कर रहे हैं यहां पर और सामने ये इनकम टेक्स ओपिस और ये स्टेट्सू सर्किल और ये सामने फिरला ओडिटरियम और ये यहां पर आएकर अतितिग्र है इनकम टेक्स ओपिसर जो है उनके महमानों के लिए और ये सामने सरोजनी मार्ग और ये यहां एक छोटा सा चुराया बन जाता है और इसी के उपर ये सामने एक बड़ा सा बिल्डिंग कॉमर्शेल बिल्डिंग जिसमें बड़े बड़े ब्रांड यहां पर है ये देखिए यहां पर ये सब ब्रांड यहां आपको दिखाई दे रहे आईए और आगे चलते हैं और ये यहां राजदानी होस्पिटल है राजदानी होस्पिटल के पास हम पहुंचे हैं और इसी के सामने सेंट सोल्जियर पब्लिक स्कूल और ये आगे का व्यू आईए आगे चलते हैं और ये सेंट सोल्जियर पब्लिक स्कूल के पास में ही मेरी लेंड स्कूल और इसी के साथ ये वर्दमान पत्र जिते अंदर श्रीमाली चेर्मेन यहां इदर रहते हैं इसी में आईए और आगे चलते हैं थोड़ा आगे चलते हैं ये सेंट जेवियर स्कूल का गेट नमर दो है सेंट जेवियर काफी पुराना स्कूल है ये आजादी से पहले 1941 में बन गया दा ये आपको दिखाई दे रहा हूँ जूम करके और ये इसके सामने का पूरा व्यू आईए आगे चलते हैं और ये एमाई रोड का पांच बत्ती सर्किल ये लेट और राइट में एमाई रोड सिधा सिंग द्वार और ये दिया राइट में जाते हैं तो आगरा रोड आगे आजाता है और ये इसी के साथ में राजमंदिर सिनेमा जेपूर का काफी फेमस और काफी पुराणा ये सिनेमा तो इस वीडियो को यही तक रखेंगे बहुत बहुत धन्यवाद आपने पूरा वीडियो देखा आगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे तब तक अपना और अपनों का ध्यान रखें जै हिंज जै भारत बहुत बहुत का रखें